हेलो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आप सभी अच्छे होंगे। दोस्तों आज आपको काफी अच्छा बेहतरीन मौका मिला। जैसे ही मार्केट डे क्लोज से नीचे निकला, एट्थ के डे क्लोज से नीचे निकला, आपको सीधे सीधे सेलिंग अपॉर्चुनिटी मिली थी। टारगेट था आपका 17,800, ये आपको कल ही बता दिया गया था और आपका टारगेट भी अचीव हुआ और यहां पे मार्केट ने 17,800 का ब्रेकडाउन भी दिया। तो यहां पे काफी सवाल उठते हैं, मैं आपको काफी अच्छी लर्निंग देने वाला हूं, इसे ध्यान से समझिएगा जो अब मैं आपको समझाने वाला हूं, क्योंकि मैं आपको हमेशा क्या कहता हूं कि मान लो ये कोई लेवल है, मार्केट इससे नीचे जा रहा है और इस तरीके से दे देता है, तो इसे हम एज ए सपोर्ट कंसिडर करेंगे। लेकिन आज मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन दिया है, तो यहां पे ये सवाल उठता है, काफी लोगों ने सोचा होगा कि आपने बताया था कि 17,800 का अगर ब्रेकडाउन आता है तो आप सेलिंग पोजीशन बना सकते हो, ये सिचुएशन हमने डिस्कस की गई थी। लेकिन जो लोग आधी अधूरी बात समझते हैं वो हमेशा नुकसान में रहते हैं, इसलिए पूरी चीज को समझो। पूरी चीज को समझाने के लिए मैं आपको 5 मिनट के टाइम फ्रेम पे लेके चलता हूं, काफी इंटरेस्टिंग चीज समझाने वाला हूं, ध्यान से समझिएगा। अब पहले मैं ड्रॉ कर लेता हूं, ये कहां पे है, ये रहा लेवल। ओके, ये हमने ड्रॉ कर लिया 17,800, मैं एग्जैक्टली ड्रॉ कर लेता हूं जिससे आपको पूरा क्लियर हो जाए। ओके, हमने ये ड्रॉ कर लिया 17,800, ये लेवल आ गया। अब यहां पे आप ध्यान से देखो भाई, मार्केट में ये भी रेड कैंडल, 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 यानी कि ये एक चलती ट्रेन बन गई। पहला पॉइंट ध्यान से समझो, एक चलती ट्रेन बन गई और चलती ट्रेन अगर किसी इंपॉर्टेंट लेवल का ब्रेकडाउन कर रही है तो हम एंट्री नहीं करेंगे, बल्कि हम उस लेवल पे जाते ही प्रॉफिट बुकिंग करेंगे। यानी कि पहला टारगेट तो हमारा अचीव हो रहा है, जैसे डे क्लोजिंग से मार्केट नीचे चला तो हमारा टारगेट था 17,800, क्योंकि हम जानते थे कि पहले भी मार्केट इसी लेवल पे सपोर्ट लेके बाउंस कर गया था, लेकिन यहां पे मार्केट ने इसका ब्रेकडाउन भी दे दिया, यानी कि अभी भी मार्केट रेड पोजीशन में बना हुआ है, हर एक कैंडल रेड बनती जा रही है, एक पूरी चलती हुई ट्रेन बन चुकी है और उसका ब्रेकडाउन दे दिया। मैंने आपको हमेशा एक बात कही है, चाहे ब्रेकआउट आ रहा है चाहे ब्रेकडाउन आ रहा है, किसी भी इंपॉर्टेंट लेवल को मार्केट सीधे ब्रेकडाउन नहीं करेगा। अगर सीधे ब्रेकडाउन कर रहा है तो तुरंत प्रॉफिट बुकिंग कर लो और उस लेवल से दूर हो जाओ, क्योंकि हम प्रॉपर किस तरीके से एंट्री लेंगे, या तो मार्केट वापस आए, इसे रिटेस्ट करे, फिर मोमेंटम दिखाए, या फिर मार्केट इससे पहले ही रुक जाता ऊपर ही सपोर्ट ले लेता और मार्केट यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड कर देता और फिर ब्रेकडाउन देता तो हम एंट्री दोबारा ले लेते। लेकिन यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, हमें, हम तो प्रॉफिट में थे भाई, पोजीशन हमारे अकॉर्डिंग चल रही है और हमारा टारगेट भी अचीव हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम इसी जोन पे प्रॉफिट बुकिंग करनी होती है। अगर ब्रेकडाउन दे रहा है तो हम इंतजार करेंगे, या तो मार्केट वापस आए, रिटेस्ट करे, यहाँ पे कुछ टाइम स्पेंड करे, फिर मोमेंटम दिखाए, या उससे पहले ही मार्केट रुक जाता और यहाँ पे मोमेंटम करता और फिर आपको ब्रेकडाउन दे देता। लेकिन मार्केट ने क्या किया, ब्रेकडाउन देते ही यहाँ पे एक पिन बार कैंडल बना दी और इस लेवल का ब्रेकआउट दे दिया। भाई ये भी हमारी एक स्ट्रेटजी है जो मैंने कोर्स में डिस्कस की हुई है, आपको जिन्होंने कोर्स ज्वाइन किया है उन्हें ए, ए, इस चीज का आइडिया होगा। लेकिन आप घबराइए नहीं, मैं आपको यहाँ पे भी, क्योंकि मैंने आपको कहा था कि मैं कंटेंट में कोई भी कमी नहीं करने का, यहाँ पे मैं फ्री ऑफ कॉस्ट आपको काफी चीजें बताता हूं, तो मैं बताता रहूंगा, तो उस बीच चीज से घबराना मत, क्योंकि जिन्होंने कोर्स किया है उनका रिवीजन होता रहेगा, उनकी चीजें मतलब याद आती रहेगी, और जिन्होंने नहीं किया है वो यहीं से धीरे धीरे कुछ लर्निंग लेते रहेंगे। तो यहाँ पे हमारा क्या बना, एक पिन बार कैंडल बनी। तो यहाँ पे भी आपको एक अपॉर्चुनिटी नजर आ रही थी। तो पहला टारगेट तो आपका अचीव हुआ, तो आपको समझ में आया होगा कि 17,800 का ब्रेकडाउन होने के बाद भी एंट्री क्यों नहीं बनी, क्योंकि ये हमारे लिए एक चलती ट्रेन बन चुकी थी कि मार्केट रुका ही नहीं था, सीधे ही चलता जा रहा था और एक इंपॉर्टेंट लेवल का मार्केट ने ब्रेकडाउन भी दे दिया था। तो इसलिए समझ में आया मैं क्यों कहता हूं किसी इंपॉर्टेंट लेवल पे, चलो अगर ब्रेकआउट की बात होती तभी मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, सीधे ब्रेकआउट कराए तभी एंट्री नहीं लेनी है, तो वापस आए रिटेस्ट करें फिर मोमेंटम दिखाए तब हम इसमें एंट्री लेंगे, या फिर उससे पहले ही कुछ टाइम स्पेंड कर दे ब्रेकआउट दे दे तब एंट्री लेंगे। सिचुएशन क्लियर हुई जो मैं आपको समझाने की कोशिश करूंगी, काफी इंपॉर्टेंट लर्निंग थी और आप लाइक नहीं कर रहे हो, मैं आपको इतनी अच्छे अच्छे लर्निंग दे रहा हूं, तो लाइक कीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए कि ये लर्निंग बेहतर लगी कि नहीं, कुछ नया सीखने को मिला कि नहीं। देखो जो मार्केट में हमें दिखाई देता रहता है वो हम आपको बताते रहते हैं और विद एग्जांपल सारी चीजें समझाने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे मैंने लॉजिक एक्सप्लेन किया आपको क्यों, क्यों एंट्री नहीं लेनी थी, क्यों अपना प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे करना था। अब एक लर्निंग और लेके जाओ, जब आप आई गए हो। अब कुछ लोगों ने सोचा होगा, क्योंकि रूल को फॉलो नहीं करते, कुछ लोग अपना ही दिमाग लगाते हैं। अब उन्होंने सोचा होगा कि भाई ये भी रेड कैंडल मार्केट गिरता जा रहा है, गिरता जा रहा है और हमारे लिए इंपॉर्टेंट था 17,800, इसका भी मार्केट ने ब्रेकडाउन दे दिया, और ज्यादा क्वांटिटी ले लो। भाई कुछ ऐसे भी तो दिमाग लगाते हैं, मतलब वो थोड़ा सा सीखने के बाद उन्हें लगने लगता है कि भाई उन्हें तो शेयर मार्केट की नॉलेज हो गई, तो इसका मतलब और ज्यादा या पोजीशन में कंटिन्यू रहो। तो दोस्त मैं आपको हमेशा कहता हूं मार्केट आपको मौका जरूर देता है निकलने का।
भाई अगर कोई पोजीशन में बना रहा और 17,800 का भी ब्रेकडाउन मिल गया, इस ग्रीन वाली कैंडल को देखो, ये पिन बार बनी है और फिर से 17,800 का इसने ब्रेकआउट देके ऊपर क्लोजिंग कर दिया है। तो यानी कि अगर कोई पोजीशन में बना हुआ था अभी भी उसके हाथ में इतना प्रॉफिट है और मार्केट ने बता दिया है कि भाई अब प्रॉफिट बुक कर ले, अगर यहां पे नहीं किया 17,800 पे। और अगर तब भी किसी ने दिमाग नहीं लगाया, अगली लर्निंग सुनो भाई, अगर तब भी किसी की समझ में नहीं आया, वो सोच रहा है कि भाई जितने लोग सेलिंग कर रहे होंगे उन्होंने प्रॉफिट बुक किया होगा, मार्केट कुछ ऊपर जाएगा, एक स्विंग बनाएगा और फिर वहां से नीचे आएगा। बिल्कुल होता है ऐसा मार्केट में, पर लेकिन अगली कैंडल देख लो, अगर यही यहीं से मार्केट नीचे आ जाता तो हम कंटिन्यू कर सकते थे, लेकिन अगली कैंडल ने इसका ब्रेकआउट दे दिया। तो इसका मतलब तब भी, भी मार्केट कह रहा है कि भाई संभल जा, इतना प्रॉफिट मत जाने दे, अपना प्रॉफिट बुक कर लो। तो देखो कितनी बेहतरीन लर्निंग मैंने फ्री ऑफ कॉस्ट दी है और आप एक लाइक नहीं कर रहे, ना ही कमेंट करके बता रहे कि आपको मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। चलो कल के लिए हमें क्या तैयारी करनी है उन चीजों को समझते हैं, लेकिन उससे पहले वन डे के टाइम फ्रेम पे कुछ चीजें देख लेते हैं। वन डे के टाइम फ्रेम पे मुझे कुछ ऐसा नजर आ रहा है, एक ट्रायंगल पैटर्न दिखाई दे रहा है, जो हमारे चार पैटर्न है, ट्रायंगल वाले पैटर्न, ट्रेंड लाइन से मिलकर बना हुआ पैटर्न, एक पैरेलल पैटर्न, ये वाला पैटर्न दिखाई दे रहा है। भाई ऊपर मार्केट बार बार रेजिस्टेंस की तरह एक्ट कर रहा है, नीचे मार्केट सपोर्ट की तरह एक्ट कर रहा है। ये सिचुएशन आपको दिखाई दे रही है कि नहीं, क्लियर दिखाई दे रही है कि नहीं? इस पे बस मैं कहूंगा कि आप नजर रख लो, क्योंकि एक तो ये नैरो होता जा रहा है भाई, ये जिधर भी ब्रेकआउट दे देगा या ब्रेकडाउन दे देगा हमें अपॉर्चुनिटी मिलेगी, क्योंकि अगर इसका ब्रेकआउट मिला तो हमें 18,000 लेवल के मिलने की हायर प्रोबेबिलिटी हो जाएगी। लेकिन अगर इसका ब्रेकडाउन मिला तो हम पिछले जो सपोर्ट बने हैं उन्हें मार्क करके अपने लेवल्स के मोमेंटम को पकड़ सकते हैं। तो यहां पे हम ज्यादा टाइम नहीं लगाते, अगर जरूरत पड़ेगी इसकी तो हम आगे डिस्कस कभी फ्यूचर में कर लेंगे। तो फिलहाल इस सिनेरियो को आप यहां तक समझो। अभी मैं आपको लेके चलता हूं कि कल के दिन हमारी क्या स्ट्रेटेजी रहेगी। हालांकि आज वीडियो काफी लंबी हो गई क्योंकि आपको समझाने में, शुरू शुरू में थोड़ा सा समझाने में वहां पे टाइम लग गया, तो आज हम थोड़ा थोड़ा जल्दी खत्म करेंगे, जिससे कि मतलब यहाँ पे कुछ टाइम की बचत करेंगे, क्योंकि काफी कमेंट आते हैं कि वीडियो थोड़ी सी लंबी हो जाती है, पर आप इस चीज को रिलेट जरूर करेंगे। जो मैंने आपको यहाँ पे समझाया, ये फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पे मैंने आपको ये लॉजिक बताया, ये लॉजिक बताया, ये लॉजिक बताया, ये वाला लॉजिक बताया, इससे आपकी लर्निंग जरूर बड़ी होगी। भाई ये बात तो आपको माननी पड़ेगी और मानेंगे भी आप, कमेंट करके बताएंगे भी मुझे। फिलहाल हम देखते हैं हमारे लिए जरूरी क्या है, थोड़ी जल्दी से खत्म करते हैं, पूरा सिनेरियो डिस्कस नहीं करेंगे। अगर पॉजिटिव मोमेंटम आया तब क्या करना है, नेगेटिव मोमेंटम आया तब क्या करना है, गैप अप आया तब क्या करना है, गैप डाउन आया, ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, सिंपल सिंपल से समझेंगे। यहाँ पे लेवल कौन सा मैंने मार्क कर रखा है, 17,915, जो कि है डे हाई। किसका डे हाई है? नाइन्थ का, यानी कि आज का डे हाई है। तो जब तक इसका ब्रेकआउट नहीं आता तब तक हम बाइंग नहीं करेंगे। ब्रेकआउट मिलने के बाद हम बाइंग के बारे में सोच सकते हैं। ऊपर की तरफ कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल है, 18,000।
कितने लोग कह रहे हैं 18,000, जल्दी से बोलो हाँ, लेकिन नहीं, क्योंकि उससे पहले एक और रुकावट है 1 फरवरी। तो जिस जिसने फ्लो फ्लो में हाँ बोला अब वो हंस रहा होगा कि ये तो हमारे याद ही नहीं था, क्योंकि हमें अपना प्रॉफिट बुक करना है। 1 फरवरी का जो डे हाई है यहां पे अपनी प्रॉफिट बुकिंग करनी है हमें। भाई भले ही मार्केट इसका ब्रेकआउट दे, फिर हम इंतजार करेंगे कि मार्केट 18,000 का ब्रेकआउट दे और उसके ऊपर प्राइस सस्टेन करे, तब हम दोबारा से बाइंग कर लेंगे। लेकिन पहला प्रॉफिट बुकिंग हम 18,000 से पहले ही 1 फरवरी के डे हाई पे कर लेंगे। यहाँ पे बजट वाले दिन यहाँ पे एक बहुत ही मजबूत रिजेक्शन हमें देखने को मिला था और मार्केट ने काफी बेहतरीन गिरावट दिखाई थी। तो इस लेवल को हम भूल नहीं सकते, नजरअंदाज नहीं किया जा सकता इस लेवल को। तो हम पहली प्रॉफिट बुकिंग यहीं पे करेंगे। वहीं पे बात करें अगर मार्केट में नेगेटिव मोमेंटम दिखाया तो हम ये देखेंगे कि मार्केट में लेवल कौन कौन से हैं, क्योंकि एक इंपॉर्टेंट लेवल हमारे लिए सपोर्ट जोन भी एक इंपॉर्टेंट जोन बना हुआ है। भाई मार्केट अगर आप स्कैल्पिंग करना चाहते हैं तो पहली स्कैल्पिंग आप यहीं तक करेंगे, लेकिन अगर इसका ब्रेकडाउन होता है तो आपको सेलिंग अपॉर्चुनिटीज मिल सकते हैं। फिर से हमारा वही इंपॉर्टेंट लेवल है 17,800। हम इस पे खास नजर रखेंगे कि इस पे मार्केट किस तरीके से रिएक्ट कर रहा है। या तो अगर सीधा ब्रेकडाउन दे रहा है तो हम तुरंत अवॉइड कर देंगे, जैसे आज की सिचुएशन थी। हम इंतजार करेंगे तो मार्केट पहले टाइम स्पेंड करे फिर ब्रेकडाउन दे तो हम दोबारा से एंट्री बनाएंगे। ये मार्केट अगर सीधे भी ब्रेकडाउन दे रहा है, वापिस आए, इसकी रेस्पेक्ट करे एज ए रेजिस्टेंस, फिर मोमेंटम दिखाए तो हम एंट्री कर सकते हैं। दूसरी बात समझो, अगर मार्केट नीचे आ गया और 17,800 पे हमें कोई हैमर नजर आ गया या कोई बुलिश पिन बार कैंडल नजर आ गई तो हमारे लिए बाइंग अपॉर्चुनिटी यहीं से क्रिएट हो सकती है। और इस सिचुएशन में पहला टारगेट तो आपका ये वाला जोन रहने वाला है। अगर इसका ब्रेकआउट मिल गया तो डे क्लोजिंग तक आपका दूसरा टारगेट यहां तक रहने वाला है। सिचुएशन समझ में आई मैंने क्या डिस्कस की। अब गैप अप और गैप डाउन के लिए आप जाके देखें कल वाली वीडियो और उसे समझने की कोशिश करें गैप अप और गैप डाउन के सिनेरियो को, क्योंकि आज मैं डिस्कस नहीं कर रहा हूं क्योंकि वीडियो पहले ही काफी लंबी हो चुकी है, तो हम इसे ज्यादा नहीं बड़ी करते हैं। मैं सीधा आपको लेके चलता हूं पिवट पॉइंट की तरफ। यहां पे देखते हैं nifty 50 में अगर आपको देखने को मिला एक पॉजिटिव मोमेंटम, इस सिचुएशन पे जो हमें पहला रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,933 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें दूसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है, दूसरा रेजिस्टेंस बताने से पहले मैं आपको बता दूं आपके लिए किसी भी तरह का ना तो कोई बाय रिकमेंडेशन है ना ही कोई सेलिंग रिकमेंडेशन है, ये जस्ट educational पर्पज से बनाई गई एनालिसिस वीडियो है। इन्वेस्ट करने से पहले आपको अपनी रिसर्च करनी है, अपने इन्वेस्टर की सलाह लेनी है, क्योंकि प्रॉफिट भी आपका होने वाला है, लॉस की जिम्मेदारी भी आपको अपने आप लेनी है। जो यहाँ पे हमें सेकंड रेजिस्टेंस नजर आ रहा है 17,992 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकआउट मिलता है जो हमें तीसरा रेजिस्टेंस नजर आ रहा है ये 18,055 पे दिखाई दे रहा है। वहीं बात करें अगर आपको nifty 50 में एक नेगेटिव मोमेंटम देखने को मिला, इस सिचुएशन पे जो हमें पहला सपोर्ट नजर आ रहा है 17,838 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमें दूसरा सपोर्ट नजर आ रहा है 17,778 पे नजर आ रहा है। अगर आपको इसका ब्रेकडाउन मिलता है जो हमारे तीसरा सपोर्ट नजर आ रहा है ये 17,742 पे आपको यहाँ पे तीसरा सपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको एनालिसिस कैसे लग रहे हैं, आपके लिए कितने हेल्पफुल है। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस कीजिएगा जिससे आपको आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल सकेंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी अच्छे कंटेंट के साथ। Thank you.